नमस्कार, DD News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल गुप्ता। देखते ही देखते मोदी सरकार के कार्यकाल का एक साल पूरा होने जा रहा है। सबका साथ सबका विकास नारे के साथ सत्ता में आई मोदी सरकार के एक साल के कार्यकाल में काफ़ी हलचलें हुई, ये कहना गलत नहीं होगा। काफ़ी कुछ बदलाव भी आया है, कई नई योजनाओं का शुभारंभ किया गया। और पिछले एक साल के कामकाज पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वाणिज्य एवं उद्योग राज्य मंत्री Nirmala Sitharaman. निर्मला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी।
पिछले एक साल के कार्यकाल की बात की जाए तो तमाम योजनाओं के बारे में जहन में ख्याल आता है, जिस तरह से फ्लैगशिप प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए, गरीब से गरीब तबके को ध्यान में रखा गया और रोजगार सृजन की भी बात सामने आई। सबसे अहम प्रोग्राम मेक इन इंडिया कार्यक्रम, जिस जिस कार्यक्रम ने पूरी दुनिया में भारत के लिए एक तरह से जिज्ञासा फिर से पैदा की। सात महीने के आसपास का वक्त हो चुका है इस कार्यक्रम को शुरुआत हुए। आप कितनी उत्सुकता है अब तक की इसकी तरक्की में, क्या कुछ आपने तरक्की देखी है पिछले कुछ महीनों में?
मैं मानती हूँ ये एक आर्थिक व्यवस्था में बहुत बड़ा परिणाम ले आने वाले एक कदम है और सिर्फ केंद्र सरकार इसका घोषणा की है इसीलिए हमें इसका महत्व समझ सकते हैं, मगर ऐसा नहीं है सिर्फ केंद्र सरकार के सीमित विषय है।
जी।
इसमें हमारी फेडरल ढांचा में हम हर एक स्टेट के साथ इसके ऊपर बहुत वार्तालाप किए हैं और उसके अनुसार एक पूरे दिन का दिसंबर में पूरे दिन का सभी स्टेट्स के साथ भी विज्ञान भवन में बड़ा कार्यक्रम हुआ, जिसके तहत 98 पॉइंट्स के ऊपर हर स्टेट में 30 जून 2015 तक बहुत सारे परिणाम ले आने के लिए स्पेसिफिक एक्शन पॉइंट ड्रॉ किया गया है।
जी। जी। जी।
और स्टेट्स भी इसको मानकर चले हैं कि जितने भी केंद्र सरकार हम इधर से डायरेक्शन दें, उधर स्टेट लेवल में अगर स्पेसिफिक एक्टिविटी नहीं होता, मेक इन इंडिया का मतलब ही नहीं बनता।
जी। जी, जी।
इसीलिए स्टेट्स को ये 98 पॉइंट्स जो हमने स्पेसिफिकली करने के लिए दिए हैं और वो भी मानते हैं कि वो 98 में उनका तरफ से बहुत सारे एक्शन होना है।
जी। जी।
मैं मानती हूँ 30 जून के बाद ऐसा हर एक सेक्टर में हमें स्टेप्स दिखाई देगा जिसकी वजह से बिजनेस करना आसान रहे, रहेगी और हर स्टेप में अगर एक छोटे एंटरप्राइज हो, बड़े एंटरप्राइज हो या तो माइक्रो लेवल का यूनिट हो, उनको आराम से उनके अपने बिजनेस कारोबार देखने के लिए मन रख सकते हैं।
जी। जी। जी।
ये टेंशन करने का कुछ भी नहीं होगा कि क्या हम सरकार के रूल पालन कर रहे हैं, क्या पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का ये कर रहे हैं, क्या कोई इंस्पेक्ट करने के लिए आएगा, क्या इसकी वजह से मैं कुछ आ, करप्शन में एंगेज करने का आवश्यकता होगा, ये सब उनके मन से दूर हो जाएगी।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी इसका एक अहम पार्ट है।
बिल्कुल, और ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस इस देश में अब तक इस इस पैमाने पर एक्शन नहीं लिया गया, इसके वजह से नहीं लिया गया, इसीलिए भारत देश को रेड टेप का देश माना जाता था। अब मैं मान रही हूँ कि ये सब होने के बाद, जैसे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी बात करते हैं, रेड कारपेट होगा पूंजीपतियों को, छोटे स्तर में कामकाज करने वाले हो या बड़े स्तर।
जी जी। वाकई में जापान में उन्होंने कहा था कि रेड टेप नहीं रेड कारपेट आपका इंतजार करेगा। अब क्या वजह है इतनी जिज्ञासा है मेक इन इंडिया कार्यक्रम लेकर, ना सिर्फ देश के अंदर बल्कि विदेशों में भी हमारे राष्ट्राध्यक्ष कहीं जाते हैं। अभी माननीय राष्ट्रपति जी रूस में थे, वहाँ पर भी रशिया ने भी इस कार्यक्रम में जिज्ञासा जताई। क्या वजह है कि पूरी दुनिया में इस कार्यक्रम लेकर जिज्ञासा है, ऐसे क्या बदलाव है इस कार्यक्रम के जरिए?
आप इसका थोड़ा विस्तार से मैं बोलूं तो आप देख रहे हैं बहुत सारे क्वालिफाइड भारत देश के वासी बाहर जाते हैं, बहुत बड़े बड़े कंपनियों में मालिक तक पहुंच जाते हैं, वाइस प्रेसिडेंट तक पहुंच जाते हैं और उनके एबिलिटी के ऊपर किसी का शक नहीं रखता और उनके एंटरप्राइजिंग स्किल के वजह से इधर जो काम करने वाले एक अच्छा सा यंग मैन बाहर जाकर उनके अपने कारोबार संभालता है या बिजनेस एस्टेब्लिश करते हैं। सो व्यक्तिगत रूप में भारत देश में ये एंटरप्राइजिंग का स्किल हर एक नागरिक के अंदर है, मगर वातावरण और माहौल बिजनेस का अच्छा ना रहने के कारण बहुत सारे उसमें निर, निराशाजनक हो जाते हैं, बिजनेस आगे बढ़ नहीं पाता है।
जी।
मगर पिछले पाँच साल में ज़्यादातर पॉलिसी पैरालिसिस की वजह से गवर्नमेंट के तरफ से भी और लोकल लेवल में भी उत्साह करने के लिए कुछ और कारण नहीं था, इसलिए सब लोग ऐसे चुप बैठे थे कि क्या हो रही है इस देश में, हम क्यों हमारे अपने एंटरप्राइज दिखा नहीं पा रहे। जब नया सरकार आए और मोदी जी के नेतृत्व में इस विषय को समझकर, और वो भी वैसे अच्छा एक सक्सेसफुल चीफ मिनिस्टर के नाते गुजरात में बहुत सारे एक्शन कर दिखाए, उस अनुभव को मन में रखते हुए इधर पूरे देश में करने के लिए जब प्रयास शुरू हुआ, उसका अच्छा welcome मिला और उसके कारण इंडस्ट्री भी पहले बार, जैसे मैंने दिसंबर के मीटिंग के बारे में बोले, उसमें एक और अंश हम इस संदर्भ में बात करना चाहिए।
जी जी जी।
पहले बार प्लानिंग के स्टेज से एक्शन करने तक सिर्फ सरकार, केंद्र सरकार और राज्य सरकार नहीं बैठे, इसमें तीसरी पार्टी जो एक्चुअली इंपॉर्टेंट पार्टी है वो इंडस्ट्री है, उनको भी ले आए। पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री भी हो सकते हैं, पीएसयूज, प्राइवेट सेक्टर भी, इन सबको उधर एक ट्राइपार्टाइट बैठक हुई जिसके तहत हम आगे बढ़ रहे हैं।
जी।
इसीलिए मैं बोलती हूँ कि मान it is more a question of changing mindsets. Government भी रेगुलेटर के नाते नहीं बैठना, आप फैसिलिटेट करो।
तो जब मैम, जब माइंडसेट चेंज होने की बात आती है, तीनों ही जो अहम पार्टी हैं सब इकट्ठे बैठ के मेक इन इंडिया कार्यक्रम के बारे में बात करते हैं, तो कई बार बैठकें भी हो चुकी हैं, आपने बताया तीस जून के बाद तस्वीर और साफ होगी। इसमें क्या कुछ नई चुनौतियां भी सामने आई हैं पिछले सात आठ महीनों में इस कार्यक्रम को लेकर कि अभी इस चुनौती पर भी काम करना बाकी है?
चुनौती यही है कि जितने भी करो और करने का बाकी बहुत सारा भी है। इसके वजह से एक्सपेक्टेशन जब इतना ज़्यादा है और पिछले पाँच साल में वेट करके लोग तंग आ चुके हैं, परिणाम जल्दी देखने के लिए तड़प रहे हैं और हम भी उसके लिए
जी। क्या कुछ एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ता है, दबाव पड़ता है जब इतनी उत्सुकता है, इतनी जिज्ञासा है, तो एक्सपेक्टेशंस भी लोगों की बहुत है।
बिल्कुल उसका उनके एक्सपेक्टेशन मीट करने के लिए हम भी उसके अनुसार काम करना पड़ता है। और जब प्रधानमंत्री जी खुद इतना बिना विराम वो काम करते जा रहे हैं, हम भी उनके स्पीड में चलना आवश्यक है।
जिस तरह से प्रधानमंत्री अभी हाल ही में फ्रांस, जर्मनी और कनाडा के दौरे पर गए, जर्मनी में सबसे बड़े औद्योगिक मेले में वहाँ पर भारत एक पार्टनर कंट्री था, शिरकत की, आप भी वहाँ पर मौजूद थी। किस तरह का रिस्पांस वहाँ पर रहा? काफ़ी बड़े आयाम पर इस कार्यक्रम को वहाँ पर लॉन्च किया गया, काफ़ी तवज्जो मिली भारत को मेक इन इंडिया कार्यक्रम को। वहाँ पर जो पूरी दुनिया भर से इंडस्ट्री के लोग आए हुए थे, किस तरह का रिस्पॉन्स वहाँ से मिला?
मुझे तो आश्चर्य लगा कि आ, मेरा जजमेंट सिर्फ मेरे अपने राय इम्प्रेशन के ऊपर नहीं, मगर भारत देश से इस पहली बार नहीं, इससे पहले भी बार भी पार्टिसिपेट किए हुए औद्योगिक क्षेत्र में जो लोग हैं उनसे बात करने के बाद मैं बोल रही हूँ, उनका कहना ये था कि ये शायद दूसरी बार तीसरी बार वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, मगर भारत देश के नाम बोलने में ही इतना उत्साह और लोगों का क्यूरियोसिटी, क्या हो रही है भारत में, क्या इतना एक्शन हो रही है और हम क्यों उसमें भाग लेना मुश्किल है, हम क्यों नहीं लेना चाहिए, ऐसा भारत के ऊपर इंटरेस्ट एकदम कहीं भी जाओ हैनोवर में वो महसूस करने के आए, वो एक विषय है। दूसरा, हमारे स्टॉल्स में फुटफॉल इतना ज़्यादा और हमारे छोटे औरंगाबाद से, नासिक से, छोटे छोटे शहर से जो आए हैं बिजनेस, जो इतना एक्सपोर्ट बिजनेस कर रहे हैं, वो लोग भी बोल रहे थे कि हम इस बार जितना इंटरेस्ट इंडिया के ऊपर देखे कभी नहीं देखा।
और हमने खुद यहाँ भारत में तस्वीरों में देखा, जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल वो भी प्रधानमंत्री जी के साथ साथ में जा रही थी, आप भी साथ में थी, और वो भी हर विषय को समझने की कोशिश कर रही थी।
हाँ जी।
तकनीक की बात करते हैं तो जर्मनी एक ऐसा देश है जो उच्च तकनीक भारत को दे सकता है, तो जर्मनी अगर उत्सुक है तो हमें उम्मीद की, की जा सकती है कि आने वाले वक्त में अच्छी तकनीक मिलेगी।
पर्टिकुलरली हम कम हमारे अपने ताकत के ऊपर बात करते हैं। कई बार मैं जनरली भी बोल रही हूँ, सिनिसिज्म ज़्यादा हो गया है देश में, हमारे स्ट्रेंथ के ऊपर बात करना कम हो गया है। ऑटोमोटिव सेक्टर में ऑटोमोटिव पार्ट्स में, इलेक्ट्रिकल गुड्स में और रोबोटिक ऐसे फ्रंटियर टेक्नोलॉजी में भारत देश में इतना ताकत है।
जी।
हमारे मंगलायन के ऊपर इतना उधर आनंद से लोग देखने के लिए आए। हमारे रॉयल एनफील्ड मोटर बाइक के ऊपर पार्ट पार्ट को फोटो खींचकर सेल्फी फोटो लेकर के लोग आनंद में बात कर रहे थे। मैं ये कहने के लिए कोशिश कर रही हूँ कि हमारे स्ट्रेंथ है इंडस्ट्री में, वो स्ट्रेंथ्स के ऊपर चर्चा उधर हो रही है, मगर हमारे अपने देश में ही उन सब के ऊपर हम कम बात करते हैं। सिनिसिज्म ज़्यादा होने के कारण मुझे लगता है जिस जर्मनी में ऑटोमोटिव सेक्टर में उनका एक्सपर्टीज है, वो लोग भी हमसे पार्ट्स ले रहे हैं आजकल। इसीलिए मैं मानती हूँ कि हमारे मेक इन इंडिया कार्यक्रम के लिए हम कहीं ढूँढने की आवश्यकता नहीं है, हमारे स्किल को हम बढ़ाना चाहिए।
कुछ समझौते हुए हैं भारत और चीन के बीच, चौबीस समझौते हुए हैं जिनमें रेलवे का विकास, शिक्षा, खनन, कौशल विकास, पर्यटन, भूविज्ञान, अंतरिक्ष, लगभग तमाम क्षेत्रों में समझौते हुए हैं। निवेश की हम बात करते हैं, चार ट्रिलियन डॉलर चीन के पास है जिसको वो निवेश करना चाहता है और भारत सबसे तेज़ गति से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है, भारत सबसे अच्छा स्थान हो सकता है। क्या उम्मीद कर सकते हैं कि चीन, हम विदेशी निवेश को आकर्षित करने की कोशिश कर ही रहे हैं, चीन से भी विदेशी निवेश आएगा,
हम उम्मीद तो करते हैं। और पिछले बार जब प्रेसिडेंट जी इधर आए थे चाइना से, उस समय कम से कम 50 बिलियन डॉलर्स तक उनके प्रॉमिस था कि अगले पाँच साल तक उतना प्राइवेट प्राइवेट और गवर्नमेंट से निवेश होगा।
निवेश होगा,
और हम एक बार मुझे याद है वाइस प्रेसिडेंट अंसारी साहब के साथ जब मैं भी गई थी और बायलैटरल नेगोशिएशंस भी हुआ, उस समय से उनका इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्रियल पार्क में आने का और हम इंतज़ार कर रहे हैं। उम्मीद तो है, मगर चाइना थोड़ा आगे बढ़ना चाहिए। होपफुली प्राइम मिनिस्टर के विजिट के बाद वो मूवमेंट हम देख पाएंगे।
तस्वीर ज़रूर बदलेगी। आप पिछले एक साल के कार्यकाल में निर्मला जी, डब्ल्यूटीओ में भारत को बड़ी अच्छी सफलता मिली और जिस तरह से अमेरिका ने भारत की बात को माना, आ, किसानों के हितों को सुरक्षित रखते हुए ये बहुत बड़ी सफलता इसको माना जा सकता है।
बिल्कुल, दो विषय में मैं मानती हूँ वे एक हिस्टोरिक है, क्योंकि डब्ल्यूटीओ एक मल्टीलेटरल बॉडी है, हर देश उनके अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। मगर जब ऐसे एक एग्रीमेंट हुआ जिसमें आपके किसानों के विषय में, आपके खेती-बाड़ी के विषय में अगर आप निर्णय करना मुश्किल समझ रहे हैं, क्योंकि एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट के वजह से वो निर्णय किसी बा-, बाहर की इंस्टीट्यूशन के हाथ में रहेगी, आपके हाथ में नहीं रहेगी, ये कैसे हमारी सॉवरेनिटी का प्रोटेक्शन है।
इसलिए हमारे सार्वभौमिक वाद को प्रोटेक्ट करने के लिए और हमारे अपने विषय, हमारे भाई, हमारे खेती में रहने वाले अन्नदाता, उनको हम अगर नहीं प्रोटेक्ट करते कौन प्रोटेक्ट करेगा?
जी।
भारत में भी और बाहर में भी हमें बहुत सारे लोग आकर के ऐसे बात किया कि ये क्या किया आपने, आइसोलेट हो जाएंगे आप, पूरी दुनिया में आइसोलेट हो जाएंगे, आप ऐसे रिस्क क्यों लिया करके बहुत सारे हमें बात किए। मगर मैं पूरे श्रेय हमारे प्रधानमंत्री को देना चाहती हूँ, क्योंकि वो इतने उसके ऊपर फर्म थे कि नहीं, इस हक को हम खोना नहीं है, लड़ो, कितने चाहिए लड़ो करके हम सबको सपोर्ट दिए।
निर्मला जी, छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पर रुकना है, छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, उसके बाद जब आएंगे बात करेंगे आसियान देशों और भारत के समझौते के बारे में भी, और साथ ही साथ जो तमाम रेटिंग एजेंसियां हैं भारत के बारे में जो सकारात्मक माहौल बना रही हैं, इसके पीछे अचानक क्या वजह है, ये जानने की कोशिश करेंगे छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री Nirmala Sitharaman जी इस वक्त हमारे साथ हैं। निर्मला जी, ब्रेक पर जाने से पहले जिस तरह से हम व्यापार के बारे में लगातार बात कर रहे थे, भारत और आसियान के बारे में बात करें, लुक ईस्ट की बजाय अब एक्ट ईस्ट की पॉलिसी लागू हो चुकी है। भारत और आसियान के बीच व्यापार लगातार बढ़ता जा रहा है। सेवा और निवेश को लेकर जो समझौता हुआ है, उससे भी उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले दिनों में व्यापार का दायरा और बढ़ेगा और सौ अरब डॉलर तक जा सकता है।
आ, बिल्कुल बढ़ने का उम्मीद है और इससे ज़्यादा और बड़ा एक रीजनल एग्रीमेंट का भी बातचीत चल रही है, जो आरसेप बोलते हैं, regional cooperation for the ASEAN region economic programme. इसका डिस्कशन अभी चल रही है, जिसके तहत आसियान प्लस सिक्स और countries like Japan, Korea, Australia, New Zealand, उन सब के साथ भी एक ही ग्रुप के नाते आ, हम अग्रीमेंट करने वाले हैं, मगर उसमें और बातचीत चल रही है। मैं मानती हूँ कि इस रीजन से हमें बहुत ही बेनिफिट मिलेगा, जो अभी नज़र नहीं आ रही है, मगर बिल्कुल आने वाले दिन में हम सर्विसेज और इन्वेस्टमेंट में भी आगे बढ़ सकते हैं।
पड़ोसी देशों की हम बात कर रहे हैं, चीन की बात हुई, आसियान की बात हुई, पाकिस्तान का जिक्र करना भी बनता है। एमएफएन का दर्जा हम उन्नीस सौ छियानवे से ही पाकिस्तान को हमने दिया हुआ है, लेकिन पाकिस्तान से अभी तक वो हमें एक तरह से दर्जा नहीं मिला है। इस दर्जा ना मिलने की वजह से कितना नुकसान हुआ है दोनों देशों के व्यापार में?
कभी भी देखिए, एक ट्रेड और एक्सटर्नल अफेयर्स, इन विषयों में रेसिप्रोसिटी एक अच्छा और मैं अहम बात बनता है। एक गेस्चर के वजह से ही रिलेशनशिप बिल्डअप होता है। एक आप सम्मान दो, हम भी आपको उसी सम्मान देंगे और अगले ईट इसके ऊपर रख सकते हैं, ऐसे बिल्डअप करते जा सकते हैं। हम जब तुरंत अच्छा समझा इस कदम को और दिए। उसके बाद दो तीन बार प्रॉमिस करने के बाद भी पाकिस्तान ये एक कदम उठाने में बहुत दिक्कत समझ रहे हैं और उसका तरह तरह के कारण बोला जाता है, मगर मैं तो मानती हूँ पाकिस्तान से इस कदम उठाने में हम सबको फ़ायदा है, विन विन सिचुएशन रहेगा।
जी। जी, वाकई में अगर पाकिस्तान सही संबंधों की तरफ आगे बढ़ता है तो इससे ना सिर्फ भारत को फ़ायदा है, पाकिस्तान को भी फ़ायदा है, बल्कि पूरे रीजन को फ़ायदा मिलेगा।
और पूरे रीजन।
ईरान, इराक या फिर अफगानिस्तान तक भी भारत की पहुंच और आसानी से बन पाएगी। आप जिस तरह से मैम पिछले हमने एक साल में देखा है तमाम रेटिंग एजेंसियां हैं या वर्ल्ड बैंक है, सकारात्मक टिप्पणियां लगातार की जा रही है, माहौल को काफ़ी सकारात्मक माना जा रहा है। यही एजेंसियां एक साल से पहले तक नकारात्मक बातें कह रही थी भारत के बारे में। ऐसा एक साल के अंदर क्या तब्दीली आई है जो ये इंटरनेशनल एजेंसीज का रुख है जो भारत की तरफ वो बदल गया है?
अच्छा हुआ आप ये प्रश्न पूछे, क्योंकि हमारे देश में हमारे एक्सपेक्टेशन लेवल्स इतना ज़्यादा है, क्योंकि जेन्युइनली पिछले पाँच साल से हम वेट कर रहे हैं बदलाव आने के लिए, और जब ये बदलाव ले आने के लिए सरकार कोशिश कर रही है, फिर भी हमारे एक्सपेक्टेशन में और एक्सपेक्टेशन और ऐड हो जाता है। इसीलिए हमें ऑब्जेक्टिवली क्या कदम इस सरकार उठा रहे हैं, उसका शॉर्ट टर्म असर क्या है, लॉन्ग टर्म असर क्या है, इसमें ऑब्जेक्टिवली शायद बात करना मुश्किल समझ रहे हैं। इसीलिए मैं मानती हूँ कि विदेशी असेसिंग एजेंसी, रेटिंग एजेंसी और विदेशी इंस्टीट्यूशंस, आईएमएफ हो, ओईसीडी हो, वर्ल्ड बैंक हो, इन सभी इंस्टीट्यूशंस को हमें एक असेसमेंट करने के बाद जब बोलते हैं कि आपकी ग्रोथ रेट अच्छा चल रही है और शायद अगले साल के अंदर ही आप चाइना को भी बीट करेंगे, और उसका बेसिस भी बोल रहे हैं कि ये इस कारण वो उस निर्णय तक पहुंचा, ऐसे एक्सप्लेनेशन भी दे रहे हैं। मैं डेफिनेटली उसको कोट करना उचित समझती हूँ। I am very grateful you said that, क्योंकि हम इस देश में थोड़ा रुक कर काम हो करके सचमुच इस सरकार क्या कर रही है इसके ऊपर सोच विचार करना आवश्यक है। मैं एक साल इस सरकार के पूरे होने के संदर्भ में वो बात ज़रूर बोलना चाहती हूँ, क्योंकि हम जितनी भी बोलें हमारे देश में इंतज़ार कर कर के बैठकर हमें इतना एक्सपेक्टेशन हो गया कि मोदी जी आएंगे, एक मैजिक वॉन्ड ऐसे करेंगे और सब कुछ बदल जाएगा।
सब बदल जाएगा।
बदलने को तो हम कोशिश ज़रूर ज़रूर कर रहे हैं, मगर इतनी लेयर्स है जिसमें ये चेंजेस आना है, इसीलिए मैं मानती हूँ ज़रूर हो रही है चेंज। देश हमारे ऊपर भरोसा ज़रूर रखे, हम आपको फेल नहीं करेंगे।
बहुत अच्छा मोमेंटम मैम बना हुआ है, उम्मीदें काफ़ी बनी हुई हैं और विकास दर भी लगातार छलांग मार मार रही है।
हाँ जी,
इस मोमेंटम को बनाए रखना ये भी अपने आप में बड़ा मुश्किल होगा।
बिल्कुल। और आप, मैं इस उदाहरण को ज़रूर लूँगी क्योंकि हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम है।
जी।
आप पार्लियामेंट में लोअर हाउस मतलब लोकसभा में हमें मेजॉरिटी है, ये बात तो सबको मालूम है, मगर राज्यसभा में हमें मेजॉरिटी नहीं है। फिर भी मैं आपको ये ध्यान दिलाने के लिए कोशिश कर रही हूँ कि दोनों हाउस में परफॉर्मेंस देखिए, कितने बिल्स पास हुए, पार्लियामेंट्री समय प्रोडक्टिवली कितना उपयोग में आया, और हम कोशिश करते हैं सबसे बात करके पार्लियामेंट्री इंक्लूसिव सिस्टम में सब आगे बढ़ें, मगर राज्यसभा में मेजॉरिटी ना रहने के बावजूद भी हम सफल हो पाए कि पार्लियामेंट्री टाइम को अच्छा उपयोग करो, लेजिस्लेटिव बिजनेस करो। इसीलिए मैं मानती हूँ उस कठिन संदर्भ में भी जब सरकार उसके कमिटमेंट कर दिखाए, इसीलिए मैं मानती हूँ एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जीक्यूटिव लाइन में भी हम आगे बढ़ रहे हैं। जहाँ भी करेक्शन होना है वो उस करेक्शन को हम मन में रखते हुए जा रहे हैं। और एक साल में कहीं एक करप्शन का बात आया क्या?
जी।
बिल्कुल नहीं आए।
जी।
इसीलिए मैं मान रही हूँ ऐसे ट्रांसपेरेंट सरकार और सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जब वो कोयला मैटर में पूरे कैंसिल होने के बाद 10 महीने के अंदर ऑक्शन के रूट में, सब ओपन ट्रांसपेरेंट रूट में पैसा खाने के बाद छोड़िए, पैसा ट्रेशरी में आ रही है।
जी।
ये मैं बड़ा मानती हूँ एक उदाहरण है जिसके द्वारा आप इस सरकार की कमिटमेंट और माइंडसेट समझ सकते हैं। ऐसे छोटे-छोटे लोगों को लिए मुद्रा बैंक, ये भी आप देखिए, रेडी पेडेस्ट्रियन वे में बैठ कर के बिकने वाले छोटे-छोटे खुदरा व्यापारी, उन सब के लिए लोन देने के लिए बैंक में एक बड़ा सा फंड क्रिएट करके मुद्रा बैंक के द्वारा उनको भी क्रेडिट ले आने के लिए फैसिलिटेट कर रहे हैं। नहीं तो ये लोग बैंक के अंदर घुसना भी मुश्किल समझेंगे, उनका कोलैटरल नहीं है, उनका भी क्रेडिट, उनके बिजनेस करने के लिए क्रेडिट देने के लिए ये सुविधाजनक एक स्टेप है। मैं सिर्फ इस बात को इतना डीप दोहरा रही हूँ इसीलिए कि सरकार लार्जर प्लान को मन में रखते हुए हर कदम उठा रही है। आज हम देखने में हमें लगता है ये क्या है, ये क्या है, अलग-अलग टुकड़े हैं, मगर ये सब will fall into place to make a larger picture.
सबका साथ सबका विकास, यही मंत्र है, उसी पर आगे बढ़ रही है। और जिस तरह से अभी प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा का शुभारंभ किया गया, मात्र बारह रुपये में दो लाख रुपए का बीमा, ये गरीब से गरीब तबके का व्यक्ति के लिए एक सामाजिक सुरक्षा का एक अम्ब्रेला दिया गया है। आप जिस तरह से संचार क्रांति देश में आई है निर्मला जी, ई कॉमर्स का दायरा लगातार बढ़ता जा रहा है, लोग मोबाइल फ़ोन से ही शॉपिंग करना शुरू कर चुके हैं। ऐसे में जो छोटे रिटेलर्स हैं, छोटे दुकानदार हैं, उनके मन में कहीं ना कहीं थोड़ी सी आशंका है कि क्या भविष्य में ऐसा वक्त आएगा कि लोग उनकी दुकान पे आना बंद कर देंगे और मोबाइल से उनकी शॉपिंग शुरू होगी। उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि वो क्या भविष्य में उनके लिए भी व्यापार में कुछ जगह बनी रहेगी?
टेक्नोलॉजी के असर के वजह से आज कॉमर्स, ई कॉमर्स डेफिनेटली बढ़ रही है।
उसको हम रोकना, रोकने के लिए कोशिश करना, ये सब बहुत ही चैलेंजेस है, बड़ा चैलेंजेस है। और रोकना ज़रूरी है क्या, वो भी एक प्रश्न है। आ, क्यों रोकना, ये भी एक प्रश्न है। इसीलिए हाँ, जो प्रश्न आप उठा रहे हैं कि छोटे रिटेल ट्रेड में जो लोग हैं, चाहे वो जो भी ट्रेड करें, घर के मसाला हो या किताबें हैं बच्चे के लिए स्कूल के लिए, या फैंसी गुड्स हो, या घर में जो भी चीज़ हमें चाहिए वो सब बिकने वाले हो, ये व्यापार में ई कॉमर्स में रहने वाले के और ब्रिक एंड मोर्टर शॉप्स में रहने वाले दुकानदार के इश्यूज बहुत ही सीरियस है। और लेवल प्लेइंग फील्ड अभी नहीं है, ये भी मानना चाहिए हम। और अगर ई कॉमर्स के द्वारा कंपनियां बाहर से पैसा एक्सेस कर सकते हैं और उसके वजह से उनको एडवांटेज मिलता है, जो एडवांटेज हमारे छोटे दुकानदार के नहीं है, इन सभी विषयों में सरकार डेफिनेटली सोचना चाहिए। और कल मैं इसीलिए एक स्टेक होल्डर मीटिंग बुलाए ई कॉमर्स वालों का, मैं और इसमें मीटिंग करने वाली हूँ। हमारे कल भी रिप्रेजेंटेटिव हमारे ट्रेडर लोग का भी आए थे इसमें, जो ई कॉमर्स में नहीं है, जो जो आशंका के बारे में आप बात कर रहे हैं वो व्यक्त किए कल मीटिंग में भी। और ये भी हम याद दिलाना चाहते हैं कि हमारे मकसद ये भी है कि ई कॉमर्स के द्वारा और ज़्यादा इम्पोर्ट घर के अंदर आना नहीं है।
मैम, आप सांसद भी हैं और तमाम फ्लैगशिप प्रोग्राम्स में सांसद ग्राम योजना का भी शुभारंभ प्रधानमंत्री जी ने किया और आपने आंध्र प्रदेश के पश्चिमी गोदावरी ज़िले के दो गांवों को गोद लिया है। अब तक आपने क्या कुछ वहाँ पे बदलाव देखे हैं, क्या चुनौतियाँ देखी हैं इन दो गांवों को आपने गोद लिया, क्या वजह रही उन दो गांवों को चुनने की?
सिर्फ इसीलिए कि वो तटवर्ती इलाके के गांव हैं, बिल्कुल समुंदर के पास में। और एक दोनों में से एक गांव ऐसे भी हैं जिसमें तीन चार साल पहले तब की मुख्यमंत्री एक जगह पर खड़े होकर के भाषण दिए कि मैं समुंदर, उधर समुंदर अंदर आते रह रहे हैं, it is coming into the village, it is eating into the village. हर साल तीन किलोमीटर चार किलोमीटर के और जनता को पुश करते जा रहे हैं कि आप इधर नहीं रहना, डेंजर है। कुछ मीटर्स अंदर आ रही है समुद्र हर साल। ऐसे डेंजरस एक्सपोज्ड विलेज हैं जिसमें सिर्फ मछुआरे रहते हैं। पाँच हज़ार के संख्या है जन, जनाब पॉपुलेशन। मैं इसीलिए उसको उस गांव को चुनी कि उनको कुछ हमसे सांसद के नाते उनको कुछ कर पाऊँगी। और वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट जो अच्छा डिस्ट्रिक्ट माना जाता है, प्रॉस्परस डिस्ट्रिक्ट माना जाता है, उसमें एक ऐसे गांव है जो एकदम अनफॉर्चुनेट है।
इसीलिए मैंने लिए उन, उस गांव को। और उधर अभी रोज़गार बढ़ाने के लिए, उनका अच्छा मकान बहान बनाने के लिए और सोलर एनर्जी और वेस्ट मैनेजमेंट ले आने के लिए, उनके पहले स्वच्छता के लिए टॉयलेट प्रोवाइड करने के लिए, मैं आंध्र प्रदेश में सिर्फ एक ही एक अकेला एकमात्र एमपी हूँ जो पूरे फंड को उपयोग की। All five crores within thirty first March, within that financial year. मैं जाकर सबसे मिली भी हूँ और इस साल भी उनके कार्यक्रम में करती जाऊँगी।
मैम, कई तरह के फ्लैगशिप प्रोग्राम्स मोदी सरकार ने शुरू किए। सांसद ग्राम योजना की तो बात हुई, साथ ही साथ digital India, skill India, make in India और कई और भी योजनाओं को शुभारंभ किया गया। वैसे तो सरकार के लिए सभी योजनाएं, आपके लिए भी सभी योजनाएं एक बराबर है, लेकिन ऐसी कौन सी योजना है जिसको लेकर आपके मन में भी उत्सुकता थोड़ी सी ज़्यादा होती है, वाह ये योजना ऐसी है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लोगों तक पहुंचेगा?
जन धन योजना जो शुरुआत में मैं भी एमओएस के नाते मैं काम की, आज भी मैं बोल सकती हूँ उसका लॉन्च के दिन मैं I was happy, मगर उसके बाद जब गांव गए और जनता से बात की, मेरे आदर्श गांव में भी सबसे पूछे, उनको ये रुपए कार्ड दिखा के ऐसे, हाँ हमें भी अकाउंट है, हमें भी अभी कार्ड है, हम भी रखते हैं, आप जैसे लोग रखते हैं। उनको मन में ये रहता है कि आप लोग पैसा भी निकालते हैं, कार्ड भी निकालते हैं, आपका ताकत ज़्यादा है, आर्थिक ताकत। आज वो रुपए कार्ड की वजह से वो दिखाते हैं ऐसे, हाँ हमारे हाथ में भी कार्ड है। उससे मुझे लगता है कि बिल्कुल।
एक संतुष्टि भी होती है कि लोगों तक पहुंच रही है सरकार, बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस से जुड़ रहे हैं,
और और उनको आज एक बैंक के अंदर पहले संकोच करके ऐसे जाने वाले लोग आज ऐसे जा रहे हैं कि हाँ हम भी बैंक में आ रहे हैं।
अब विद प्राइड वो जा सकते हैं
बहुत ही एम्पावरिंग है
वाकई में। और आखिरी सवाल मैम, जिस तरह से अब तक का काम रहा है, 2019 अगले चुनाव आएंगे, देखते देखते एक साल बीत गया है, चार साल भी बीत जाएंगे, कहाँ आप सोचती हैं देश उस वक्त कहाँ खड़ा होगा?
एक बड़ा हिस्टोरिक मोमेंट में इस सरकार 2014 में बनाया और मैं मानती हूँ ये पाँच साल डेफिनेटली एक गेम चेंजिंग फाइव इयर्स होंगे, क्योंकि ऐसे नेतृत्व हैं जो एक्सपीरियंस्ड है, क्लियर हेडेड है और एब्सोल्युटली ट्रांसपेरेंट है।
जी।
भारत देश का गर्व कारण बनाएंगे ये सरकार। मैं मानती हूँ ये ये एक अचीवमेंट है।
ये वाकई में गेम चेंजिंग, पहला साल तो गेम चेंजिंग कहा जा सकता है क्योंकि काफ़ी हलचलें रही और काफ़ी उम्मीदें जगी, और अब देखना होगा कि 2019 तक आते आते ये पाँच साल का पूरा कार्यकाल गेम चेंजिंग किस हद तक साबित हो पाता है।
बिल्कुल।
निर्मला जी, आपने हमारे साथ बातचीत की, दूरदर्शन के लिए आपने वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद जी, नमस्कार।
नमस्कार।